अभी ये ट्यूटोरियल में मैं आपको आ, सात महीने के बच्चे को आ, क्या क्या आप रेसिपीज़ घर पे बना सकते हो और कैसे खिला सकते हो। तो एक्चुअली ये जो ट्यूटोरियल है, दो ट्यूटोरियल्स है, वेजिटेरियन रेसिपीज़ और नॉन वेज रेसिपीज़, ठीक है। सात महीने के बच्चे को आप डेफिनेटली तीन चार अलग अलग मतलब मिक्स करके खाना दे सकते हैं। जैसे कड़ धान्य, you know, जैसे अंकुरित है, जैसे धान है, you know दही है, उसमें दही भी डाल सकते हो, उसमें पाउडर पाउडर भी डाल सकते हो, जो सहजन के पत्तों का पाउडर है या तो जो नीम के पत्ते जो होते हैं, करी लीव्स बोलते हैं उसको, तो वो भी आप डाल सकते हो। तो अलग अलग जूत आपको साथ में जोड़ के बच्चे का खाना बनाना है। कितनी बार देना है वो भी मैंने बताया हुआ है कि सात महीने के बच्चे को आपका आधा वाटी तीन टाइम होना चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि वो तीन टाइम में ख़त्म नहीं करता है, you know आधा आधा वाटी, तो उस वो टाइम पे आप चार बार भी दे सकते हैं, लेकिन आधा वाटी तो ख़त्म होना ही चाहिए। एक वाटी का प्रमाण कितना होना चाहिए वो भी आपको ध्यान में रखना है। ट्यूटोरियल में मैंने दिखाया हुआ है कि एक वाटी का प्रमाण लगभग 250 एम एल है, तो आपकी जो ये वाटी होएगी वो लगभग सवा सौ, you know आधी वाटी मतलब सवा सौ एम एल, ठीक है। तो वो ध्यान में रखना है क्योंकि बहुत घर में क्या होता है कि वाटी की साइज़ अलग-अलग होती है, तो आपको वो साइज़ क्या है वो आपको ध्यान में रखनी है। तो अगर आपके घर में वाटी है तो आप आ, मतलब जांच लो कि कितनी बड़ी वाटी है और कितनी कितनी बड़ी लगती है वो, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है।
सात महीने के शिशुओं के लिए शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों के स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे सात महीने के शिशुओं के लिए पूरक आहार क्यों ज़रूरी है। शाकाहारी खाना जैसे कटहल के बीजों का दलिया बनाने का तरीका, कुलिथ और चौलाई के पत्तों का दलिया, राजगीरा और लोबिया का दलिया, मेथी के पत्तों का दलिया और कोदरा के साथ चने का दलिया। शिशु पहले साल में जब घुटने और पैरों पर चलना शुरू करता है तो काफ़ी बढ़ता है, इसीलिए उसकी ऊर्जा की ज़रूरत भी बढ़ती है। छह से आठ महीने के शिशु को पूरक आहार में 200 कैलोरी की ज़रूरत होती है, इसीलिए खाने की मात्रा नियमित रूप से बढ़ानी चाहिए। याद रखें, सात महीने के शिशु को स्तनपान कराना ज़रूरी है और उसके साथ पूरक आहार देना भी। इसीलिए शिशु के सात महीने होते ही दिन में तीन बार आधा कप पूरक आहार दें।
आधा कप पूरक आहार तकरीबन 125 मिलीलीटर या फिर 8 बड़े चम्मच होता है। अब तक शिशु तरह तरह के खाने आराम से खा चुका होता है, क्योंकि पूरक आहार उसे छह महीने से ही दिया जाता है। अब उसे दो अलग अलग खाने देना शुरू करें। पर याद से घोटा हुआ या पिसा हुआ ही खाना दें। और खाना काफ़ी गाढ़ा होना चाहिए, पतला नहीं। शिशु को मौसम और अपने इलाके में मिलने वाला खाना ही दें। उसके खाने में पोषक पाउडर मिलाएँ, जैसे कि दाने और बीजों का पाउडर, अंकुरित फलियों का पाउडर, कड़ी पत्तों का पाउडर और सहजन के पत्तों का पाउडर। ये सब इसी श्रृंखला के एक अन्य ट्यूटोरियल में बताया गया है। पर जब तक शिशु एक साल का ना हो, तब तक उसके खाने में नमक ना डालें और जब तक वो दो साल का ना हो, तब तक चीनी या गुड़ भी ना डालें। अब हम देखेंगे पूरक आहार के लिए कुछ शाकाहारी खाना बनाने के तरीके। सबसे पहला है कटहल के बीजों का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए कटहल के 15 से 20 बीज, एक छोटा केला या तो बड़े केले का आधा भाग, नारियल का दूध या माँ का दूध और एक चम्मच दाने और बीजों का पाउडर। दलिया बनाने के लिए बीजों को अच्छे से धोएँ। फिर एक बर्तन में डालकर उसके ऊपर तक पानी डालें और प्रेशर कुकर में पाँच से छह सीटी लगवाएँ। बाद में बीज को प्लेट पर रखकर ठंडा होने दें। फिर उनका बाहरी छिलका निकाल दें और मिक्सर या सिलबट्टे पे डालकर घोट लें। अलग से एक बर्तन में केले को चम्मच से घोट लें। कटहल के बीजों और केले को मिलाकर फिर से घोट लें। उसमें दो बड़े चम्मच नारियल का दूध या माँ का दूध डालें और दाने और बीजों का पाउडर भी डालें। फिर अच्छे से मिलाएँ। धीमी आँच पर तीन से चार मिनट पकाएँ। कटहल के बीजों का दलिया तैयार है। ये दलिया इन सभी से भरपूर है। Protein, omega three fatty acid, potassium और फास्फोरस। अगला सीखेंगे कुलित और चौलाई के पत्ते का दलिया। इसके लिए चाहिए दो बड़े चम्मच कुलित का पाउडर, दो कप धुले हुए चौलाई के पत्ते, एक चौथाई कड़ी पत्तों का पाउडर, आधा चम्मच घी। पहले कुलित को सात से आठ घंटों के लिए पानी में भिगो लें।
फिर छलनी में डालकर अच्छे से धोएँ। सारा पानी निकलने के बाद एक साफ़ सूती कपड़े में बांधकर अंकुरित होने दें। अंकुरित कुलित को धूप में एक या दो दिन सुखाएँ। बाद में धीमी आँच पर 8 से 10 मिनट तक भूनें और ठंडा करें। फिर पीस कर पाउडर बना लें। इस पूरे तरीके को मॉल्टिंग कहते हैं। साथ साथ बर्तन में घी गरम करें और उसमें चौलाई के पत्ते डाल दें। चार से पाँच मिनट तक पकाएँ, फिर ठंडा होने दें और मिक्सर या सिलबट्टे पर डालकर घोट लें। अब दो बड़े चम्मच पानी कुलित के पाउडर में डालें। अच्छे से मिलाएँ ताकि गांठें ना बने। फिर इसको छह से सात मिनट तक धीमी आँच पर पकाएँ। अब घोटे हुए चौलाई के पत्ते इसमें डालकर अच्छे से मिलाएँ। धीमी आँच पर दो से तीन मिनट तक फिर से पकाएँ और कड़ी पत्ते डालकर मिलाएँ। फिर आँच से उतार लें। कुलित और चौलाई के पत्तों का दलिया तैयार है। इस दलिए में ये सभी हैं protein, omega three fatty acid, calcium, phosphorus, iron और पोटेशियम। ध्यान दें कि आप अपने इलाके में मिलने वाली फलियाँ और हरी पत्तेदार सब्जियों से ये दलिया बना सकते हैं। हमेशा फलियों के साथ साथ जवार, नाचनी, कोदरा और अनाज मिलाकर ही पकाएँ। इन सभी को इकट्ठे लेने से शिशु को पूरा प्रोटीन मिलता है। आप शिशु के खाने में मॉल्टिंग किया हुआ अनाज का पाउडर या फिर जवार या नाचनी का पाउडर मिला सकते हैं। आप दलिए में पकाकर घोटा हुआ अंकुरित जवार या नाचनी भी मिला सकते हैं। तीसरा हम सीखेंगे राजगीरा और लोबिया का दलिया। इसके लिए चाहिए दो बड़े चम्मच मॉल्टिंग किया हुआ राजगीरा का पाउडर, दो बड़े चम्मच घोटा हुआ अंकुरित लोबिया और एक चौथाई सहजन के पत्तों का पाउडर। मॉल्टिंग किया हुआ राजगीरा का पाउडर बनाने का तरीका इसी ट्यूटोरियल के पहले भाग में बताया गया है। फिर अंकुरित लोबिया को स्टील के बर्तन में डालकर प्रेशर कुकर में चार से पाँच सीटी लगवाएँ। अब इस लोबिया को घोट लें।
फिर दो बड़े चम्मच मॉल्टिंग किया हुआ राजगीरा का पाउडर लें और ज़रूरत के जितना पानी मिलाएँ। अच्छे से मिलाएँ ताकि गांठें ना हों। अब इसको धीमी आँच पर दो से तीन मिनट तक पकाएँ और घोटा हुआ लोबिया भी मिला लें। अच्छे से मिलाकर चार से पाँच मिनट पकाएँ, फिर आँच से उतार लें। आखिर में एक चौथाई चम्मच सहजन के पत्तों का पाउडर इस दलिया में मिलाएँ। राजगीरा लोबिया का दलिया तैयार है। इस दलिया में ये सब भरपूर हैं। Protein, omega three fatty acid, phosphorus, magnesium, iron, potassium और कैल्शियम। आप इस दलिए को दो अलग-अलग अंकुरित की हुई चीज़ों से भी बना सकते हैं, जैसे नाचनी, जवार, मटकी, चना वगैरह। चौथा हम सीखेंगे मेथी के पत्ते और फलियों का दलिया। इसे बनाने के लिए चाहिए दो कप धुले और डंडी काटे हुए मेथी के पत्ते, एक चम्मच घी, दो बड़े चम्मच पिसा हुआ नारियल और दो बड़े चम्मच अंकुरित फलियों का पाउडर। इस पाउडर को बनाने का तरीका इसी श्रृंखला के अन्य ट्यूटोरियल में बताया गया है। अब आगे बढ़ते हैं। बर्तन में एक चम्मच घी गरम करें और मेथी के पत्ते डालकर दो से तीन मिनट पकाएँ। फिर किसी प्लेट पर डालकर ठंडा कर लें। मिक्सी या सिलबट्टे पर डालकर फिर घोट लें और धीमी आँच पर एक मिनट तक पकाएँ। साथ में दो बड़े चम्मच अंकुरित फलियों का पाउडर भी डालें। अच्छे से मिलाएँ ताकि गांठें ना पड़ें। ज़रूरत पड़े तो उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी डाल लें। फिर इस मिश्रण में दो बड़े चम्मच पिसा हुआ नारियल डालें। याद रखें, नारियल को पीसने के लिए ताज़ा घिसा हुआ नारियल ही लें और फिर पीसें। मिश्रण को सात से आठ मिनट धीमी आँच पर लगातार हिलाते हुए पकाएँ। मेथी के पत्ते और फलियों का दलिया तैयार है। इस दलिए में ये सब भरपूर है। Protein, omega three fatty acid, folate, iron, calcium, phosphorus, zinc और पोटेशियम। इसे बनाने के लिए सिर्फ़ अनाज या फिर अनाज के साथ जवार या नाचनी जैसा कुछ मिलाएँ।
पांचवा सीखेंगे घोटे हुए कोदरा और चना बनाने का तरीका। हमें चाहिए दो बड़े चम्मच कोदरा, दो बड़े चम्मच अंकुरित किया हुआ चना, तीन बड़े चम्मच नारियल का दूध और एक चम्मच घी। एक स्टील के बर्तन में दो बड़े चम्मच कोदरा लें, फिर अच्छे से धोएँ। दोबारा उसमें तीन से चार बड़े चम्मच पानी डालें। फिर प्रेशर कुकर में तीन से चार सीटी लगवाएँ और चने को भी अलग से चार से पाँच सीटी लगवाएँ। फिर उसे घोट लें। स्टील के बर्तन में एक चम्मच घी डालें। पका हुआ कोदरा, घोटा हुआ चना और नारियल का दूध डालकर अच्छे से मिलाएँ और चार से पाँच मिनट पकाएँ। कोदरा के साथ घोटा हुआ चना तैयार है। इसमें ये सभी भरपूर हैं protein, iron, phosphorus, magnesium, calcium और पोटेशियम। ये स्पोकन ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
सात महीने के शिशु के लिए मांसाहारी खानों पर बने स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे सात महीने के शिशु की ऊर्जा की आवश्यकताएँ, कुछ मांसाहारी खाना बनाना। शुरू करते हैं। सात महीने के शिशु को पूरक आहार से एक दिन में 200 कैलोरी की आवश्यकता होती है। इस उम्र में दिन में तीन बार आधा कप भोजन खिलाना चाहिए। आधा कप लगभग 125 मिलीलीटर या 8 बड़े चम्मच खाना होता है। केवल घोटा हुआ और प्यूरी किया खाना ही देना चाहिए। शिशु का खाना जरूरत जितना गाढ़ा होना चाहिए। शिशु के लिए खाना बनाते समय हमेशा स्थानीय और मौसमी सामग्री का ही उपयोग करें। सुनिश्चित करें कि आप अपने शिशु को खाद्य पदार्थों का मिश्रण दे रही है। कृपया यह भी सुनिश्चित करें कि शिशु के एक वर्ष का होने तक किसी भी खाने में नमक न डालें। शिशु के दो वर्ष का हो जाने तक चीनी और गुड़ नहीं डालना चाहिए। मांसाहारी खाना अच्छे फैट, प्रोटीन और अन्य सूक्ष्म पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। ये पोषक तत्व शिशुओं के उचित वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक है।
चिकन, अंडे और मांस जैसे खाने दिए जा सकते हैं। अब सात महीने के बच्चों के लिए कुछ मांसाहारी खाना बनाते हैं। पहला है सूखी मछली का पाउडर। इस पाउडर को बनाने के लिए आपको सूखी बोम्बिल मछली की ज़रूरत होगी। तरीका, चार या पाँच बोम्बिल मछली ले। चाकू या कैंची से सिर, पूंछ और पंख काटकर इसे साफ़ करें। फिर सूखी हुई मछली को मध्यम आकार के टुकड़ों में काट ले। इन टुकड़ों को धीमी आँच में तवे पर पाँच से दस मिनट तक भून ले। इसे ठंडा होने दे और फिर पीसकर इसका बारीक पाउडर बनाएँ। सूखी मछली का पाउडर तैयार है। इसे एक हवा न लगने वाले डब्बे में बंद करके रेफ्रिजरेटर में रखना चाहिए। एक दो छोटे चम्मच पाउडर शिशु के खाने में मिला सकते हैं। किसी भी स्थानीय सूखी मछली का उपयोग करके यह पाउडर बनाया जा सकता है। दूसरा है अंडे और अंकुरित हरी मूंग की प्यूरी। इसको बनाने के लिए आपको चाहिए एक उबला अंडा, एक बड़ा चम्मच हरी मूंग। बनाने का तरीका, हरी मूंग को धोए और 6 से 7 घंटे तक भिगोए। पानी छाने तथा मूंग को ठंडे और सूखी जगह पर रख दे। ध्यान दें कि अंकुरन मौसम पर भी आधारित होता है। इसे गर्मियों की तुलना में सर्दियों में अंकुरित होने में अधिक समय लगेगा। अंकुरण होने के बाद इसे आधा कप पानी में 5 से 10 मिनट तक उबालें। इसे ठंडा होने दें और फिर चम्मच या साफ हाथों से इसे घोट ले। उबले अंडे को प्लेट पर रखें। बाहरी छिलके को निकालें और अंडे को चम्मच या साफ हाथों से घोट ले। अब घोटे हुए अंडे को घोटी हुई अंकुरित हरी मूंग के साथ मिलाएँ और अब यह परोसने के लिए तैयार है। अगला सीखेंगे चिकन कलेजी और कुटकी का दलिया। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक चिकन कलेजी, एक बड़ा चम्मच कुटकी, आधा नींबू, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। बनाने का तरीका, कटोरे में एक बड़ा चम्मच कुटकी ले, इसे धोएँ और 8 से 10 घंटों तक भिगोएँ। धुले और साफ चिकन को एक कटोरे में रखें।
आधा नींबू का रस और थोड़ा सा हल्दी पाउडर लगाएँ। इसे 15 से 20 मिनट तक अलग रखें। फिर पैन में आधा कप पानी में चिकन कलेजी को पकाएँ। सात से 10 मिनट तक पकाएँ। इसे ठंडा होने दें और फिर इसे चम्मच या साफ हाथों से घोट ले। फिर भीगे हुए कुटकी को अच्छी तरह धो ले। फिर इसे एक कप पानी में पकाने के लिए बर्तन में डालें। पानी के सूखने तक 15 से 20 मिनट धीमी आंच पर पकाएँ। घोटे हुए चिकन कलेजी को इसमें डालें और अच्छे से मिलाएँ। चिकन कलेजी और कुटकी का दलिया तैयार है। अब सीखेंगे बकरी की हड्डियों से बना सूप। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए 200 ग्राम साफ और धुली बकरी की हड्डियाँ, दो बारीक कटा टमाटर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच घी। बनाने का तरीका, बर्तन में घी गर्म करें और बारीक कटा टमाटर डालें। जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर डालें। अच्छे से मिलाएँ और धीमी आंच पर दो से तीन मिनट तक भुनें। इसमें साफ की गई बकरी की हड्डियाँ और एक लीटर पानी डालें। इसमें धीमी आंच पर लगभग 30 मिनट तक पकाएँ। हड्डियों को अलग करने के लिए शोरबा को छानें। हड्डियों से शिशु का दम घुट सकता है। शिशु के खाने में पानी के बदले इस शोरबा का उपयोग किया जा सकता है। नारियल के दूध के बदले में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। ये सभी खाने प्रोटीन, ओमेगा तीन फैटी आहार और कोलिन से भरपूर है। ये खाने विटामिन्स जैसे vitamin D, A, B two, B nine और बी ट्वेल्व के स्रोत है। इनमें calcium, magnesium, phosphorus, iron, zinc और सेलेनियम भी मौजूद है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए इन खानों को शिशु के आहार में शामिल करें। इसी के साथ यह ट्यूटोरियल यही समाप्त होता है। यह स्क्रिप्ट विकास सेमवाल द्वारा अनुवादित है। मैं स्नेहांकिता देवगेकर अब आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।